So hi everyone, we are going to discuss uh, types of dividend in this lecture. तीन तरह के टाइप्स होते हैं डिविडेंड के। बहुत केयरफुली ये चीज़ को ध्यान में रखना आने वाले लेक्चर्स में और जो क्वेश्चंस आप सॉल्व करने वाले हो उसमें भी ध्यान दो। <clears throat> एक तो होता है डिविडेंड रेट, एक होता है डिविडेंड यील्ड और एक होता है डिविडेंड पे आउट रेशो। मान लो डिविडेंड का रेट है आपका पचास परसेंट, यील्ड है कुछ बीस परसेंट और पे आउट रेशो कुछ है मान लो सत्तर percent. So applicable on and ये डिविडेंड की अमाउंट। सो क्वेश्चन में आपको दे दिया कि भाई चलो डिविडेंड का रेट है आपका पचास परसेंट का और आपको तीन चीज़ें दी हुई है क्वेश्चन में। उस company के शेयर की मार्केट प्राइस है सौ रुपये, फेस वैल्यू है दस रुपये और company का अर्निंग पर शेयर है रुपीज़ फाइव। अब बताओ डिविडेंड की अमाउंट कितनी लेनी चाहिए आपने अगर पचास परसेंट डिविडेंड रेट है तो। क्वेश्चन ये उठता है कि ये डिविडेंड रेट किस पे लगेगा, मार्केट प्राइस पे, फेस वैल्यू पे या अर्निंग पर शेयर पे। सो, बहुत ही सिंपल सी चीज़ है, ध्यान रखो हमेशा डिविडेंड रेट आपका फेस वैल्यू पे लगता है, यील्ड मार्केट प्राइस पे लगता है और pay out ratio earning per share से लगता है, पे लगता है। Market price is the investors investment और यील्ड का मतलब होता है रिटर्न। रिटर्न इंसान अपने इन्वेस्टमेंट पे ही कैलकुलेट करता है। So market price will, yield will always be applicable on the market price. Pay out ratio किसमें से पे करना है, पे आउट यानी किसमें से पे करना है भाई, अर्निंग में से पे करना है, क्योंकि कमाया तो यही है और पेमेंट भी इसी से करते हो आप। रेट बचा कुछ फेस वैल्यू पे लगता है। These are the three things, हमेशा ये चीज़ याद रखना। Rate is applicable on face value, yield is on market price and payout ratio on earning per share. So let's do the some, let's do some calculation. पचास परसेंट फेस वैल्यू थी हमारी दस रुपये, तो पाँच रुपये डिविडेंड की अमाउंट हो जाएगी। यील्ड बीस परसेंट सौ रुपये, सो बीस रुपये डिविडेंड की अमाउंट हो जाएगी। और सत्तर परसेंट ऑफ the five अगर आप बोलोगे तो three point five will be the dividend amount. So ये आपको चीज़ें याद रखनी है।
कहीं उल्टा सीधा नहीं लगाना, आंसर गलत हो जाएगा आपका एग्जाम में। नोट डाउन कर लो इतनी सारी चीज़ें, उसके बाद मैं नेक्स्ट लेक्चर पे मूव ऑन करते हैं। Bye bye.